आज आपको बताया जाएगा कि भेड़ बकरियों की जानलेवा बीमारी Entrotoximia, जिसे हम सामान्य भाषा में फड़किया रोग भी बोलते हैं। यदि आपकी बकरियों की सबसे जानलेवा बीमारी होती है, भेड़ बकरियों में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है भेड़ पालक और बकरी पालक को, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए उसके बारे में आज की वीडियो के अंदर आपको बता दिया जाएगा। वीडियो को स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। जो भेड़ पालक या बकरी पालक इस चैनल पर आए हैं तो उनके बारे में भी इस चैनल पर सही जानकारी दी जाती है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन भी दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर बहुत ही सही जानकारी आपको मिलती है। देखो, भेड़ बकरियों में जो Entrotoximia है, फड़किया रोग है, ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। शॉर्ट में बताना चाहता हूँ, इसके सिम्टम्स हो तो मेरे चैनल पर वीडियो नहीं है। यदि आपकी बकरियों में इस तरह आपने देखा होगा कि आपकी बकरियों में जो डायरिया होता है, दस्त होता है, फिर पेट में से आफरा हो जाता है, जब आप जब लेफ्ट फ्लैंक में उसको हिलाते हैं तो पानी सा भरा रहता है, कई बार बकरियां चिल्लाती हैं और उसके बाद में मौत हो जाती है, क्योंकि ये जानलेवा बीमारियां सबसे ज़्यादा मौत होती हैं। ये बैक्टीरिया जनित रोग है बकरियों में। और रही बात ये जो बैक्टीरिया है इसके आंतों में रहता है, ये सक्रिय कब होता है बैक्टीरिया? जब आप अपनी भेड़ बकरियों को किसी चारागाह में चराने के लिए लेके जाते हैं या जिस प्रकार से मौसम में नमी आती है तो उस स्थिति में ये बैक्टीरिया सक्रिय हो जाता है। रही बात इसका बैक्टीरिया आंत में जरूर रहता है, तो इसके बचाव के तौर पर आपका एक ही तरीका है कि इस बीमारी से यदि भेड़ बकरियों को यदि बचाना है तो सबसे पहले उसका टीकाकरण करना ही एक ज़रूरी है। यदि जब तक आप इसका वैक्सीनेशन नहीं करा पाएंगे तब तक आप अपनी भेड़ बकरियों को बचा नहीं सकते। तो यदि जब भी आपकी भेड़ बकरियों में यदि Entrotoximia के सिम्टम्स आने से पहले स्वस्थ बकरी बकरियां हैं या भेड़ हैं तो उनमें टीकाकरण करवा लें। एक और बात बताना चाहता हूं कि जब यदि आप टीकाकरण कराते हैं उससे पहले आप अपनी भेड़ बकरियों को इस बीमारी से बचाना है तो डीवर्मिंग यानी पेट के कीड़े मारने की दवा ज़रूर दे दें। पेट के कीड़े मारने की दवा देने के 10 से 15 दिन के बाद पहले आपको पेट के कीड़े मारने की दवा देनी है, उसके 10 से 15 दिन बाद आपको उसकी वैक्सीनेशन यानी उसका टीकाकरण करवाना है इस Entrotoximia का सभी भेड़ बकरियों की। अब ये टीकाकरण के लिए कौन सी वैक्सीन यूज़ में ली जाती है? जिस प्रकार से ये E.T. Entrotoximia है, जिस प्रकार से Raksha ET आती है, यदि जो बर्फ़ में रहती है तो ये जम जाती है, तो जब यदि आप इसका प्रयोग करते हैं तो पहले आप उसको अच्छी तरह से हिला लें और उसके बाद में, और रही बात उसका टेम्परेचर मेंटेन रखें। जब भी यदि आप अपनी भेड़ बकरियों को ये वैक्सीन लगाते हैं तो आपको क्या करना है कि टेम्परेचर किस में रहना चाहिए, 2 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी ये ठंडी रहनी चाहिए। और जब भी आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आप उसमें बर्फ़ में रखें और उसी समय आप यूज़ करते जाएं। ऐसा नहीं है कि आप इसको बाहर निकाल लें और पड़ी रहने दें और फिर आप इसका यूज़ में करें, बर्फ़ में रहने दें और जैसे लगाते जाएं वैसे आप अपनी भेड़ बकरियों में लगा सकते हैं। रही बात इसकी डोज की, तो इसकी डोज होती है 2 एम एल सबकट, हर भेड़ बकरियों में आप प्रयोग कर सकते हैं। रही बात इसकी डोज, जब यदि आपकी भेड़ बकरियों के बच्चे तीन महीने से बड़े हो जाते हैं, यानी तीन महीने से यदि बड़े हो जाते हैं तो उसके बाद में आप उनका टीकाकरण करवा सकते हैं। तीन महीने बाद में आप, चाहे आपकी भेड़ बकरियां प्रेग्नेंट हो, नॉन प्रेग्नेंट हो, छोटे हो, बड़े हो, सभी में ये सेफ रहती है, यानी सुरक्षित है। एक बार इसकी डोज लगने के बाद में आपको 20 और 21 दिन या 15 दिन से लेकर के 21 दिन के बीच में, यानी पन एक बार डोज लगा दी और 15 दिन से लेकर के 21 दिन बाद में आपको एक और बूस्टर डोज लगा लेनी है। एक बार यदि बूस्टर डोज लगाने के बाद में आप इसे छः महीने बाद में आपको रिपीट करनी है, यानी बारह महीने में आपको दो बार, एक तो कब अप्रैल व मई में आपको इसकी टीकाकरण करवाना है, एक आपको अक्टूबर और नवंबर में दो बार आप अपनी भेड़ बकरियों में Entrotoximia की वैक्सीन ईटीवी करवा लें। आप अपनी भेड़ बकरियों को सेफ रखेंगे, किसी तरह की बीमारी नहीं होगी, आपकी बकरियां बच जाएंगी, खर्चा भी ज़्यादा नहीं आता है, तो वैक्सीन ज़रूर करवाएं। रही बात यदि भेड़ बकरियों में जब Entrotoximia हो जाता है तो इसका कैसे इलाज किया जाता है, मेरे चैनल वीडियो बनी है, यदि आपको लेटेस्ट वीडियो चाहिए तो वह भी मैं आपको बता दूंगा कि जब Entrotoximia हो ही गया भेड़ बकरियों में तो। रही बात वैक्सीन स्वस्थ बकरियों को ही लगानी है, बीमार, टेम्परेचर बढ़ा हुआ, बुखार है तो आपको इस वैक्सीन का प्रयोग करना है, यानी स्वस्थ बकरियों में ये टीकाकरण करवाना है। बचाव यही है, यदि आपको सर्वप्रथम आपको बचाव करने का तरीका ढूंढना चाहिए, फिर आपको दूसरा ऑप्शन देखना चाहिए। तो पहला तरीका मैंने आपको बता दिया है, यदि इस पर बीमार होने के बाद में भी वीडियो चाहिए तो वो भी आपको नीचे जाके कमेंट में लिख सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं। रही बात एक और बताना चाहता हूँ, ये छोटे बच्चे हो या बड़े हो सभी में समान इसकी डोज लगती है, दो एम एल ही लगती है। छोटे में भी दो एम एल, बड़ों में भी दो एम एल, ऐसा नहीं है कि छोटे हैं तो उसमें एक एम एल। जो वैक्सीन होती है उनमें सभी की डोज बराबर होती है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है, रही बात इसको आप ठंड में ही रखें, ये फ्रीज में रखें, फ्रीजर में नहीं, इस बात का ध्यान रखें। तो वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक बकरी पालक उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।